भारत में वर्तमान में कौन क्या है 2023 काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो फ्रेंड्स वो सभी क्वेश्चन जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं वो मैं आपके लिए इस वीडियो में लेकर आया हूँ। मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन सेलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहने वाला है। फ्रेंड्स अगर आप ये पूरा वीडियो देख लेते हो एग्जाम में आपको ज़्यादातर क्वेश्चन इसी वीडियो से देखने को मिलेंगे। तो चलिए शुरू कर भारतीय वाणिज्य एवं उद्योग महासंघ यानी कि फिक्की के नए महासचिव कौन बने हैं? सही आंसर होगा ऑप्शन बी शैलेश पाठक। भारतीय वाणिज्य एवं उद्योग महासंघ यानी कि फिक्की के नए महासचिव बने हैं। FICCI stands for Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry. स्थापना हुई थी 1927 में। मुख्यालय कहाँ पर है? नई दिल्ली में। अगला क्वेश्चन, भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड यानी कि बीसीसीआई के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर होगा option A Roger Binny BCCI के नए अध्यक्ष बने हैं। बीसीसीआई का फुल फॉर्म होता है Board of Control for Cricket in India. 1928 में इसकी स्थापना हुई थी। मुख्यालय मुंबई में है। सचिव हैं जय शाह, उपाध्यक्ष राजीव शुक्ला हैं। अगला क्वेश्चन, भारतीय सेना के नए उप प्रमुख कौन बने हैं? सही आंसर है option A M V Suchindra Kumar. M V Suchindra Kumar भारतीय सेना के नए उप प्रमुख बने हैं। भारतीय थल सेना की बात हुई है, एक अप्रैल अठारह सौ पंचानवे को इसकी स्थापना हुई थी। मुख्यालय है नई दिल्ली में और भारतीय थल सेना दिवस पंद्रह जनवरी को मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन करते हैं, Institute of Chartered Accountants of India ICAI के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? इस क्वेश्चन को आप डबल स्टार मार्क कर लीजिए। सही आंसर होगा option D Aniket Sunil Talati. Aniket Sunil Talati ICAI यानी कि Institute of Chartered Accountants of India के नए अध्यक्ष बन गए हैं। आईसीएआई का फुल फॉर्म इंग्लिश में होता है Institute of Chartered Accountants of India. एक जुलाई उन्नीस सौ उनचास को इसकी स्थापना हुई थी। मुख्यालय है नई दिल्ली में। भारत के नए चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ यानी कि सीडीएस कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन सी अनिल चौहान भारत के दूसरे नंबर के सीडीएस बने हैं। सीडीएस एक चार स्टार जनरल अधिकारी होता है। सीडीएस पद का पद का गठन एक जनवरी 2020 को हुआ था। भारत के पहले सीडीएस थे जनरल बिपिन रावत जी और भारत के दूसरे सीडीएस बन गए हैं अनिल चौहान जो कि उत्तराखंड राज्य से हैं।